हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है how to change footer copyright text in WordPress. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि जब भी आप एक फ्री थीम यूज करते हो तो उसके नीचे जो Footer Copyright Text होता है उसको हम डायरेक्टली एडिट नहीं कर सकते थीम के कस्टमाइजेशन सेक्शन से, तो उस चीज को आप कैसे चेंज कर सकते हो वो इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। और गाइस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक वेब होस्टिंग का ऑफर लिंक आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं, जिसके थ्रू जाके परचेस करने से आपको मिलेगा टोटल 75% का डिस्काउंट, जिसमें 65% का डिस्काउंट आपको कंपनी प्रोवाइड करवाती है और एक्स्ट्रा 10% का डिस्काउंट आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलेगा। तो गाइज लिंक डिस्क्रिप्शन में आप डायरेक्टली जाके परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों इससे पहले वीडियो को स्टार्ट करें, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में। अब सबसे पहले हम यहाँ पर जाएंगे फुटर में, और फुटर में आप देख सकते हो आप कोई भी फ्री थीम जब यूज करते हो तो आपको एक ऑप्शन यहाँ मिलता नहीं है। जैसे कि अगर यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्ट विद GeneratePress, ठीक है, इसको हटाने का कोई ऑप्शन आपको मिलता नहीं, या फिर इसको एडिट करने का कोई ऑप्शन आपको मिलता नहीं। पता नहीं क्यों आ, जो थीम्स कंपनियां होती है वो ऐसा क्यों करती है उसका तो पता नहीं मुझे, लेकिन हाँ ये चीज आप अक्सर देखोगे कि आप अपना Footer Copyright Text जो है वो चेंज नहीं कर पाते हो, ठीक है, आ, किसी अपने ब्लॉग की कस्टमाइजेशन का यूज करके आप नहीं कर पाते, तो आपको इसको अलग तरीके से करना होता है, ठीक है। तो उसके लिए हम कैसे इस चीज को रिमूव, मतलब पूरी तरीके से इसको एडिट कर सकते हैं, हम इसको कैसे अपना, अपना खुद का जो टेक्स्ट हम डालना चाहते हैं वो कैसे डाल सकते हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो गाइस इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा, अभी वेब होस्टिंग पर एक बहुत बढ़िया ऑफर चल रहा है। अगर आप अभी वेब होस्टिंग परचेस करते हो हमारे लिंक के थ्रू तो आपको मिल सकता है 75% का डिस्काउंट, जिसमें 65% का डिस्काउंट आपको कंपनी प्रोवाइड करवाती है और एक्स्ट्रा 10% का डिस्काउंट आपको हमारे लिंक के थ्रू परचेस करने से मिलता है। तो गाइज अगर आप अपना एक ब्लॉग अभी स्टार्ट करना चाह रहे हो तो सबसे बढ़िया टाइम है, और साथ में आपको फ्री डोमेन भी मिल रहा है, तो ये तो और भी ज्यादा अच्छी बात है। क्लाउडफ्लेयर का प्रीमियम सीडीएन मिल रहा है, एसएसएल सर्टिफिकेट भी फ्री में मिल रहा है, डेली बैकअप फ्री में मिल रहा है, तो बहुत सारे फीचर्स मिल जाएंगे। आप लिंक पे जाके चेक कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से जाके आप डायरेक्टली परचेज कर सकते हो, ठीक है। तो गाइज इसके अलावा मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपको नहीं पता है कैसे परचेस करना है, कैसे एक ब्लॉग बनाना है, तो मैंने उसके लिए एक अलग से ब्लॉग बना रखा है। अगर आप देखोगे यहाँ पे यूट्यूब पे आपको सर्च करना है how to start a WordPress blog on Bluehost, तो आपको ये वाला वीडियो मिलेगा। इस वीडियो को मैंने पूरा एक घंटे का वीडियो बनाया, यहाँ पे 1 घंटा 3 मिनट का। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि WordPress पे एक ब्लॉग कैसे बनाया जाता है Bluehost से होस्टिंग वगैरह परचेस करके। मैंने खुद ने भी अपने Dicount Link से परचेस किया है इसमें, ठीक है। तो पूरा प्रॉपर एक प्रोसेस बताया मैंने इस वीडियो का, आप इसे एक वीडियो से अपना ब्लॉगिंग करियर स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं कि कैसे फुट, अम, Footer Copyright Text को हम चेंज कर सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है एक प्लगइन का यूज करके इसको एडिट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन कुछ चीजें हैं ध्यान से देखना। सबसे पहले हम क्या करेंगे, उस प्लगइन को इंस्टॉल करेंगे। तो हम आ गए हमारे डैशबोर्ड में और हम जाएंगे यहाँ पे प्लगइन्स में, ठीक है। प्लगइन्स में जाएंगे, ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे और ऐड न्यू में जाने के बाद हमें यहाँ पर सर्च करना है Real time find and replace. तो गाइज आपको यहाँ पे मिलेगा ये वाला plugin real time find and replace. तो आप देख सकते हो एक लाख से ज्यादा लोगों ने इसको यूज करा हुआ है, ठीक है। तो हम इसको एक बार इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको एक्टिवेट करना है। अब ये एक्टिवेट हो चुका है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये रहा रियल टाइम फाइंड रिप्लेस, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है कि इसके अंदर कुछ सेटिंग्स होती है वो हमें करनी होगी। तो सबसे पहले हम सेटिंग करने की बजाय हमको क्या करना है, हमारे वेबसाइट में आना है और आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा टेक्स्ट जो है, मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। कॉपीराइट 2023 ब्लॉगिंग डुओस, इस चीज से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर होती तो मैं इसको भी चेंज करता, लेकिन मेरे केस में नहीं है। आप चाहो तो पूरा चेंज कर सकते हो। अब मुझे दिक्कत है बिल्ट विथ GeneratePress से, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, सिर्फ ये जो बिल्ट विथ है ना, ये चीज, इस चीज को मुझे ढूंढना है, कोड में ढूंढना है। आप कोड में कैसे ढूंढते हैं मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। बहुत इजी स्टेप है, बहुत इजी है, ठीक है। बिल्कुल आप ये मत सोचो कि कोड बोल दिया तो अब कॉम्प्लिकेट होने की जरूरत नहीं है, बहुत इजी स्टेप है, बताऊंगा। GeneratePress को अभी हम नहीं लेंगे क्योंकि ये एक लिंक बनाया गया है, ठीक है। तो GeneratePress को नहीं लेंगे, हम सिर्फ बिल्ट विथ को लेंगे, ठीक है। इसको कॉपी करेंगे, ठीक है। एक बार हमने इसको कॉपी कर दिया, आपको सिंपली इसको राइट क्लिक करना है और कॉपी कर लेना है। बिल्ट विथ को कॉपी कर लिया। अब आपको क्या करना है, अपने साइट पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके आपको व्यू पेज सोर्स, इसका जो व्यू पेज सोर्स है इस पर क्लिक करना है। फुटर पे राइट क्लिक नहीं करना है, आपको राइट क्लिक करना है यहाँ पर व्यू पेज सोर्स पर क्लिक कर देंगे। अब अपने कीबोर्ड पे, अपने कीबोर्ड पे कंट्रोल और एफ को साथ में दबाना है, ठीक है। तो अब आपको ये वाला जो बॉक्स है ओपन हो गया। अब यहां पर आपको पेस्ट कर देना है बिल्ट विथ को। तो अब आप देख सकते हो हमको बिल्ट विथ इस कोड में मिल चुका है। इतना इजी था, ठीक है। अब आगे आपको यहाँ पे GeneratePress भी मिल गया, लेकिन ये बिल्ट विथ GeneratePress एक साथ नहीं आता, इसलिए मैंने तीनों को एक साथ कॉपी नहीं किया। बिल्ट विथ साथ में आ रहा है, GeneratePress अलग से आएगा क्योंकि ये एक लिंक था, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हमारे उस प्लगइन में जाएंगे, उस प्लगइन में जाएंगे, ठीक है, जो कि हमने इंस्टॉल किया था real time find and replace. अब वो हमें कहां मिलेगा, टूल्स में मिल जाएगा, ठीक है। हमारे डैशबोर्ड के अंदर टूल्स है, टूल्स में जाएंगे, real time find and replace पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा प्लगइन ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, यहां पर एक ऐड का ऑप्शन मिलेगा, हमें ऐड पे क्लिक करना है, तो ये दो बॉक्सेस आ जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब जो हमें हटाना है उसको फाइंड में डालना है, जो हमें डालना है उसे हमें रिप्लेस में डालना है, ठीक है। हटाना क्या है बता देता हूं। अब मेरे केस में मुझे ब्लॉगिंग डुओस तक कोई दिक्कत नहीं थी, मैंने आपको कहा यहां तक मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे हटाना है बिल्ट विद GeneratePress को। तो मैं क्या करूंगा, कोड में जाऊंगा, ये देख सकते हो आप यहाँ पे बिल्ट विथ कहाँ शुरू हो रहा है, यहाँ से शुरू हो रहा है। यहाँ से लेकर आपको पूरा मतलब ये यूँ मान के चलो यहाँ तक, ठीक है, ये जो पूरा सेक्शन है हमारा ये मुझे हटाना है, ठीक है। तो मैं इसके लिए क्या करूंगा, चलो मान लेते हैं हम एक बार सिर्फ इस कंटेंट को कॉपी करेंगे, ठीक है। इसको हमने कॉपी कर लिया। अब क्या करेंगे, या फिर अगर हम चाहे तो इसको पूरा भी कॉपी कर सकते हैं। हम ये मान के चलते हैं कि ये पूरा का पूरा जो डिव है हम इसको कॉपी कर लेंगे, ठीक है, ज्यादा इजी रहेगा, आपको कोई डाउट नहीं रहेगा इस केस में, ठीक है। हम इस पूरे के पूरे डिव को यहाँ से कॉपी कर लेंगे, वैसे जरूरत नहीं थी लेकिन कॉपी कर लेते हैं क्योंकि नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे कहाँ से क्या करना है, ठीक है। हमने इस पूरे डिव को यहाँ पे हमने कॉपी कर लिया। अब क्या करना है, इसमें ये जो चीज है ना, ये हमारे लिए यहां तक होना जरूरी है, इसको हमें यहां पर रखना ही रखना है, ठीक है, क्योंकि अगर आप ये नहीं रखोगे तो ये भी रिप्लेस हो जाएगा हम अपने दूसरे कंटेंट के साथ। तो इतना आपको रखना है, उसके बाद एक स्पेस देना है, ठीक है। ये स्पेस यहां तक, इतना मैंने अननेसेसरीली लिया, ये लेने की जरूरत नहीं थी, ठीक है, आपको समझाने के लिए लिया। अगर आप लेना चाहते हो ले सकते हो, कोई डाउट अगर है तो मैं इस केस में नहीं लेना इसको ज्यादा पसंद करूंगा। सिर्फ बिल्ट विथ से मेरा काम है तो मैंने सिर्फ बिल्ट विथ का ले लिया और ये डिव तक मैंने पूरा कॉपी कर लिया। अब क्या करेंगे, इसको मैं हटा देता हूं। मैंने आपको समझा दिया, शुरू शुरू से भी आप चाहो तो ले सकते हो, लेकिन उस चीज को फिर आपको यहाँ पे भी रखना पड़ेगा, तो इतना कंफ्यूजन क्यों पालना, ठीक है। तो हमने ये कर लिया इतना। अब इसके बाद क्या करेंगे, हमको जाना है हमारे डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में जाने के बाद पोस्ट में जाना है और एक नया पोस्ट क्रिएट करना है, ठीक है। एक नया पोस्ट क्रिएट करने के लिए आपको यहां आना है और यहां आके हम लिखेंगे वो जो हमें चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, a blog by Leena Jain and V Abhishek, मुझे ये टेक्स्ट चाहिए, ठीक है। अब मैं चाहता हूं कि लीना जैन जो है ये बोल्ड हो जाए और वी अभिषेक ये भी बोल्ड हो जाए। तो अभी हम देखेंगे ये जो दो चीजें होंगी, जो हमने दो टेक्स्ट लिया ये बोल्ड हो चुके होंगे। देखो ये जो है बोल्ड है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको कॉपी नहीं करेंगे, ये जो टेक्स्ट है इसको हम कॉपी नहीं करेंगे, हम आएंगे, ये देखो ये क्या है, विजुअल सेलेक्टेड है, हमें टेक्स्ट सेलेक्ट करना है जो इसका एचटीएमएल टैग है, इसको हमने कॉपी किया, ठीक है। इसको हम क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, कॉपी कर लेंगे और हम क्या करेंगे, हमारे रिप्लेस वाले सेक्शन में जाके इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है। हम इसकी जगह पर इसको पेस्ट करने वाले हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है, लास्ट में जो ये डिव है, जो ये डिव है इसको एज इट इज कॉपी करके यहां पर भी लगाना है, क्योंकि डिव तो हमें बंद करना ही पड़ेगा, डिव तो हमें बंद करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम एक बार इसको एक बार अपडेट सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे।
और हम चेक करेंगे। अभी आप देख सकते हो ये हमारी साइट पुरानी साइट थी, हम इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे। रिफ्रेश करने पे आप देखोगे a blog by Leena Jain and V Abhishek यहाँ पर लिख के आ गया, ठीक है। तो हमने उस चीज को सिंपली यहाँ से पूरी तरीके से चेंज कर दिया। अब एक और छोटी चीज और आपको बतानी है, आप देख रहे हो यहाँ पर विजुअल है और यहाँ पर टेक्स्ट भी है। आपके केस में हो सकता है ये दो ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा क्योंकि आपने वर्डप्रेस इंस्टॉल करने के बाद इस प्लगइन का यूज नहीं किया होगा। डिसेबल गुटेनबर्ग, गुटेनबर्ग को आपने डिसेबल नहीं किया होगा। जिसने गुटेनबर्ग को डिसेबल किया है सिर्फ उसी को ये दो ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, बाकी लोगों को नहीं मिलते। तो आप क्या कर सकते हो, यूट्यूब पे मेरा ये वीडियो देख सकते हो, how to disable Gutenberg editor in WordPress. तो मैंने गुटेनबर्ग को डिसेबल कर दिया। डिसेबल करने के बाद आपको इस तरीके के जो बॉक्सेस है वो देखने को मिलेंगे, ठीक है। तब जाके आप इस चीज को कर सकते हो। तो आप ये चीज कर लो, उसके बाद अपना फुटर जो है चेंज कर सकते हो, ठीक है गाइज। और आप फुटर में लिंक लगाना चाहते हो, फॉर एग्जाम्पल अभी जैसे यहाँ पर लीना जैन है, इस नाम पे मैं अगर लिंक लगाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे लिंक भी लगा सकता हूँ। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये मैंने अपना जो लिंक मुझे लगाना है इसको मैं ओपन कर देता हूँ। आप कोई भी लिंक लगा सकते हो, ये तो मैं अपने हिसाब से लिंक लगा रहा हूँ, आप कोई भी लिंक लगा सकते हो। जैसे कि ये मेरा लिंक है, इसको मैंने कॉपी कर लिया और यहाँ पर जो हमारा पोस्ट था इस पे ये देखिए यहाँ पे ले जाके हम इस पर पहले इसको सेलेक्ट करना है टेक्स्ट को, ठीक है, फिर इस लिंक पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको उस लिंक को पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद एंटर पे क्लिक कर देंगे तो ये लिंक यहाँ पे लग जाएगा। वैसे ही वी अभिषेक में भी मुझे अगर लिंक लगाना है तो मुझे एक पोस्ट ढूंढना पड़ेगा और ये देखिए मेरा वी अभिषेक वाला जो लिंक है इसको मैं कॉपी कर लूंगा यहाँ से और वी अभिषेक पे भी लाके वैसे के वैसे लिंक बना के यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर दूंगा और ये लिंक बन गया। अब फिर से मुझे यहां से कॉपी नहीं करना है, यहां से नहीं करना है, मुझे टेक्स्ट में जाना है और यहां से इस चीज को कॉपी करना है, ठीक है। और यहां आ गए और वो जो डिव है हमारा इसको रहने देना है, बाकी ऊपर की जितनी भी चीजें उसकी जगह पर नया वाला कोड पेस्ट कर देना है, ठीक है। और अपडेट सेटिंग में क्लिक कर देंगे और अब इस पेज को रिफ्रेश करेंगे, ठीक है। अभी आप देख सकते हो लीना जैन बी अभिषेक लिखा हुआ है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये ब्लू कलर का हो गया है। अब क्या होगा, मैं इस पर जैसे क्लिक करूंगा ये एक लिंक बन चुका है ये। अब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हो इस पेज पे आ चुका है। लीना जैन जिन्होंने ये सारे पोस्ट डाले उनके पेज पर आ चुका है। अगर मैं मान लो कि अब नीचे आ जाता हूँ यहाँ फुटर पे, अभिषेक पे क्लिक करूंगा मैं तो वी अभिषेक ने जो भी पोस्ट डाले वो सब चीजें आप शो हो रही है। तो हमने इसको एक लिंक भी यहाँ पे क्रिएट कर लिया। तो ध्यान रखना जब आप कॉपी करोगे तो ये जो टेक्स्ट है, देखा जाए तो आपको सिर्फ और सिर्फ इस टेक्स्ट को लेना है जितना मेरे को ये लेना था। अगर आपने गलती से डिव भी ले लिया है तो आपको डिव रहने देना है, ये डिव की क्लोजिंग है, इस क्लोजिंग को आपको ध्यान देना है, ठीक है। अगर आप सिर्फ इतना सा लेते हो तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अब मैं सिर्फ इतना सा लूंगा, वीडियो लंबा हो रहा होगा लेकिन गाइस समझने की बातें हैं ये, ठीक है। अब मैं सिर्फ अगर इतना दे देता हूं यहाँ पे, अब कोई डिव वगैरह नहीं है यहाँ पे, सिंपली इतना ही लेता हूँ, कोई डिव वगैरह नहीं लेता हूँ, तो मुझे अब इस डिव की भी यहाँ पे जरूरत नहीं है, मैं इस डिव को हटा सकता हूँ, ठीक है। अपडेट सेटिंग, और चीजें बिल्कुल सही रहने वाली है। अब आप देखना, देखो कोई चेंजेस नहीं है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है बिना डिव के उस डब्बे में लगाया हुआ। अगर आप डिव लेते हो तो डिव को रखना है दूसरे डब्बे में, डिव नहीं लेते हो तो सिंपली आपको ये करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है अपना Footer टेक्स्ट को चेंज कर सकते हो। तो गाइज Dicount Link डिस्क्रिप्शन में है वेब होस्टिंग का, वहां से जाके आप परचेस कर सकते हो, आपको मिलेगा टोटल 75% का डिस्काउंट। इसके अलावा अगर आपको इस वीडियो में कोई भी कंफ्यूजन हुआ हो, कुछ भी डाउट हुआ तो आप इस वीडियो को वापस देख सकते हो, नहीं तो आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हो, मैं एक और वीडियो बना दूंगा जिसमें थोड़ा सा और क्लियरली मैं समझाने की कोशिश करूंगा, या फिर आ, किसी और तरीके से हम देख लेंगे फेसबुक पेज पे या Instagram पे मैसेज वगैरह करके आप पूछ सकते हो तो मैं वहां पे जवाब दे दूंगा। और इसके अलावा अगर आपको किसी भी दूसरे टॉपिक में वीडियो चाहिए तो आप जो है इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रख सकते हो, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहे। और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि बहुत जल्द हम इस ब्लॉग का एडसेंस अप्रूवल लेने वाले हैं, अप्लाई करने वाले हैं। तो वो कैसे करते हैं वो मैं इस वीडियो में, इस चैनल पे आपको जल्दी से उस वीडियो को लेकर आने वाला हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करके रख लो, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ठीक है, तो ये जो पूरा ब्लॉग है मैंने आपके सामने बनाया है। इस वीडियो में, इस ब्लॉग में जो जो चेंजेस किए सब आपके सामने किए, अलग-अलग वीडियोस में गुटनबर्ग को डिसेबल करना, वेबसाइट पे राइट क्लिक को डिसेबल करना, सब कुछ मैंने बताया हुआ है। तो गाइज चैनल में सारे वीडियोस मिल जाएंगे, आप जाके देख सकते हो। और गाइज अगर आपको GeneratePress का प्रीमियम थीम चाहिए तो आप हमारे लिंक के थ्रू जाके वेब होस्टिंग परचेस करो और मुझे उसका रिसिप्ट मेल कर दो। मेल में डिस्काउंट में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप उस मेल आईडी पे मुझे रिसिप्ट मैसेज कर दो, मैं आपको GeneratePress का प्रीमियम थीम प्लस उसका लाइसेंस की आपको मेल कर दूंगा, तो आपको प्रीमियम थीम भी मिल जाएगा। ठीक है, बाकी अगर आपको GeneratePress थीम मुझसे फ्री में नहीं लेना है तो आप क्या कर सकते हैं, GeneratePress का Dicount Link भी दूंगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां जाके आप 60% डिस्काउंट के साथ खुद से परचेस कर सकते हैं GeneratePress थीम को। ठीक है, तो दोनों ऑप्शन है, आपको जो भी पसंद आए आप चुन सकते हो। ठीक है, तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। पसंद वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।